मुझे 11 दिन हो गए हैं और मैं इसी कमरे में बंद हूँ मैं आपको दिखा देता हूँ यह मेरा कमरा है यह मेरा बैल्ड है टोलेट वाथूम और इसी कमरे में बंद हूँ बस घर के नीचे गया जहां रेस्टोर्णट है ठीक है वहीं से कुछ बनाया खाने का समान उपर आ ग अब नहीं आ रहा है कि सरकार ने निजदेस दियें कि सब लोगडाउन सब को बंद करो तो 11 दिन से यह सब बंद है और मैं आपको यह बताता हूँ कि इटली दुनिया के चिक सेकंदर नमबर दो पे आती है इटली ने इस महमारी के आगे अपने हाथ खड़े कर रखे हैं सो देख यह प 우리 अब बंद भा यह मास्क का डब आप देख रहा है पूरा डबबा पैकिट ला रहा है मैंने और पूरी बोतल यह जब भी हम लोग नीचे जाते हैं आपने रेस्टरों से बहार में नीचे बढार में या सरकारी लोग आपको समझा रहे हैं तो उसको समझने कोशिश कीजिए और उन लोगों से मेरी हाथ जोड़के परातना है जो अफवाएं फिला रहे हैं प्लीज अफवाएं मत फिलाएं मैं वो देख चुका हूँ वो सीन देख चुका हूँ कि जो आप लोग देख नहीं सकते और मैं उन डॉक्टरों को नर्सों को नमन करता हूँ उनके चर्णों में नमन करता हूँ जो राद दिन भूक प्यास सब कुस दाव पे लगा के लगे हूए हैं कोई सिकायत नहीं कर रहे हैं वो लोग माना और सेवा के लिए लगे हूए हैं मैंने जब उनको देखा जब न्यू टीवी के अंदर जब दिखाया लाइव दिखाया गया तो मेरी आँखों से आस्वान लगे हैं ये लोग नीचे फस पर सो रहे हैं दस मिंट का टैम मिला तो सो रहे हैं एक मिटर की दूरी से मास्क आपके चेहरे पर होना चाहिए बोतल आपकी जेब में होनी चाहिए आप बाहर जा रहे हैं बोतल आपकी जेब में होनी चाहिए कहीं भी आप किसी वस्तु को आपने चुआ तुरंत हाथ आप लोग ये भूल मत करें कि ये हवा में फैलता है नहीं ये चूने से फैल रहा है ये चूने से फैल रहा है ये मूँ नाक और आँख के जरिये इनसान के स्रीर के अंदर परवेस कर रहा है तो मेरी आप लोगों से प्रातना है कि सरकार की जो भी नियम है उनका पालन कीजिए अगर ये हिंदुस्तान में आ गया ये मेरी आप लोग एड़वाइज मानलो या चेतामनी मानलो जो भी आपको मानना वो मानलो अगर ये हिंदुस्तान में आ गया फेल गया तो मेरे देश वासियों मैं आपको ये चेलेंज से कहा रहा हूँ कि ये हिंदुस्तान में ट्नांटब करवा देगा और लासो का अमबार लग जाएगा हमारे पास इतनी अच्छी चीकेश साथ नहीं है अगर किसी बंदे को डेंगु हो जाता है मैं गंगानगर का रहने वाला हूँ रासोनगर का और अगर किसी बंदे को डेंगु हो जाता है तो उसे जैपूर या बिका ने रेफर किया जाता है डेंगु का इलाज नहीं हमारे पास तो मेरे भाईयो मेरी आपसे प्रातना है कि मेरी बिंती को सुने और अपने आपको सुरुक्सित कीजिए अपने परिवाय को सुरुक्सित कीजिए क्योंकि तीन दिन तो आपको मालूम भी नहीं चलेगा कि यह आपको होग है आप पूरे घर को लेब डूबोगे पूरे महले को लेब डूबोगे तो मेरी आपसे प्रातना है जो गलती इटली ने जर्मनी ने फ्रांस ने स्पेन ने किया वो आप ना करें इन लोगों ने पहले मजाग में ले लिया और अब गले में हड़ी अटक गई हमारे हम लोग कहीं जान नहीं पा रहे हैं आप क्यों नहीं समझ रहे हो फ्लाइटे बंदे ट्रेने बंदे हैं बसे बंदे हम कहीं नहीं जा पा रहे हैं इसलिए मैं नहीं चाहता कि आप लोगों इससाथ यह चीज हो समझने की कोशिश करो आप लोग अफ़ाए ना फेलाएं कि प्याज खाने से ठीक हो जाएगा दस रपेगा जाना लगा नहीं मत कीजिए यह चीज अपने घर में बैठे और अपना मेडिकल इलाज खुद कीजिए चेक करी कीजिए आप अपने सांस को फुलाएं और अगर आप 35 मिट चार्ज सेकंड या 40 सेकंड अपने सांस को रोक सकते हो तो आप बिलकु स्वस्त हो क्योंकि जिसको कोरोना वायर्ज हुआ ना वो 10 सेकंड या 15 सेकंड से जाद अपने सांस को रोक नहीं पाएगा फुला कर तो अपने घर पे इलाज कीजिए मास्क का यूज कीजिए ठेंडराइट का यूज कीजिए प्लीज जिंद्गी रही तो पैसे फिर कुमा लोगे और जिंद्गी नहीं रही तो घंटा भी नहीं कुमा पाओगे आपकी एक गलती आपको तो ले डूबेगी अपने पूरे परिवार को ले डूबेगी और पूरे मोहले को ले डूबेगी और आपको मालूम भी नहीं चलेगा तो मेरी आप लोगों से प्रातने हैं हाथ जोड़ के प्रातने हैं कि प्लीज अप वर दान मत दे अपनी सुर्खसा कीजिए और भीडभाड बिलकुल मत होने दीजिए अगर आपको छीक आती है तो अपने हाथों का यूज मत कीजिए टीशू है तो उसका यूज कीजिए अईसा अपनी बोड़ी का यूँ यूज कीजिए यह मैं इसलिए बता रहा हूँ कि हम लोग यहां भूगत भोगी है इटलीस भूगत भोगी है हम लोग बंद है कमरे के अंदर प्लीज मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिए इससे ज़्यादा मैं आपको कुछ भी नहीं कह पा रहा हूँ हम लोग मुरुख नहीं है गुम बाहर हम भी जा सकते हैं लेकिन हम पालने कर रहे हैं सरकार के नियमों का तो आपसे प्रातने हैं कि प्लीज बाहर मत जाईए इससे ज़्यादा मैं आप लोगों कुछ भी नहीं बोल सकता